हेलो गाइज, Geography की हमारी क्लास चल रही है और पिछली क्लास में हमने जो है कि इंडिया के, के विषय में बताया था कि किस गोलार्ध में स्थित है, फिर जो है कि इसकी लंबाई कितनी है, किस अक्षांश से किस अक्षांश के बीच में है, किस देशांतर से किस देशांतर के बीच में स्थित है, जलीय जो है कि इसके क्षेत्रों के विषय में मैंने बताया था। इस तरह करके बहुत सी चीज़ें मैंने आपसे जो है कि चर्चा की है। आज जो है कि मैं चर्चा करूंगा कि ये जो भारत है, भारत, इसके जो पड़ोसी देश हैं, पड़ोसी देश, उस, उसके साथ हमारी कौन-कौन से राज्यों की सीमा लगती है और सबसे ज़्यादा किस देश को जो है कि किस देश को हमारी जो है कि सीमा छूती है। तो आपको मैंने बताया था बचपन, बचपन, बचपन में भूला, बचपन में भूला। ब से बांग्लादेश, बांग्लादेश सबसे ज़्यादा हमारे देश की सीमा किसके साथ लगती है? बांग्लादेश के साथ। उसके बाद हमारे देश की सीमा चीन के साथ लगती है। उसके बाद हमारे देश की सीमा पाकिस्तान के साथ लगती है। उसके बाद हमारे देश की सीमा नेपाल के साथ लगती है। फिर उसके बाद म्यांमार के साथ लगती है, म्यांमार के साथ। उसके बाद भूटान के साथ लगती है और फिर उसके बाद अफगानिस्तान के साथ में। तो यह देखो सात देशों के साथ हमारी जो है कि स्थलीय सीमा लगती है। और ये जो सात देश हैं, सबसे ज़्यादा आपसे पूछा जाता है भारत की स्थलीय सीमा किस देश के साथ लगती है, तो बांग्लादेश के साथ लगती है। दूसरे नंबर पे चाइना के साथ, तीसरे नंबर पे पाकिस्तान के साथ, चौथे नंबर पे नेपाल, पाँच, पाँचवें नंबर पे म्यांमार, छठे पे भूटान और सातवें पे अफगानिस्तान। और अफगानिस्तान इस समय काफ़ी चर्चा में है। आप जो है कि अफगानिस्तान को, अ, करंट के अ, लिए भी देख लीजिएगा, क्योंकि करंट से जो है बहुत ज़्यादा क्वेश्चन जो है वहाँ से आएगा। और साथ ही साथ जो हमारा रिलेशन है, क्योंकि तालिबान ने वहाँ पे शासन अपना जो है स्थापित कर लिया है, तो इसलिए वहाँ के रिलेशन को भी हमें देखना पड़ेगा किस तरह से प्रभावित हुआ है और वो विश्व को किस तरह से जो है प्रभावित कर रहा है। यह चीज़ को आप जो है कि देख लीजिएगा। अफगानिस्तान जो है कि हॉट है इस समय, तो उसको आप देख लीजिएगा। और इस समय वर्ल्ड कप भी चल रहा है दुबई में, उसमें अफगानिस्तान की जो है टीम भी भाग ले रही है। अब वो कौन सी ऐसी परिस्थितियां हैं कि वह टीम भाग ले रही है और जो है कि एक तरफ तो जो है कि विश्व कप वो टीम खेल रही है, दूसरी तरफ जो है कि बहुत से खिलाड़ियों को जो है कि उसी के देश में जो है मार दिया जा रहा है। और बहुत से लोग ऐसे हैं कि जो अपने बच्चों को भी बेचने के लिए मजबूर हो जा रहे हैं, वो सब जो है अफगानिस्तान की जब आप चीज़ों को देखोगे तो समझ में आ जाएगा। क्योंकि आप जो है अगर सिविल सेवा की तैयारी कर रहे हो तो सिविल सेवा की तैयारी में इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा कि आपको ज्योग्राफी पे बहुत अच्छी पकड़ होनी चाहिए और उसके साथ साथ आप देखोगे कि पॉलिटी, हिस्ट्री, इकोनॉमी, साइंस, इन चीज़ों पे भी पकड़ होनी चाहिए। और जब आप इन चीज़ों पे अच्छी पकड़ रखते हो तो करेंट को आप अच्छे से रिलेट करते हो और तभी आपका जो है कि एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें अच्छी होंगी। चलिए देखते हैं, ये जो बांग्लादेश है सबसे ज़्यादा जो है कि सीमा इसी के साथ लगती है। ये देखिए बांग्लादेश है, हमारी गोद में बैठा हुआ यहाँ पे। अब जो बांग्लादेश है सबसे पहले तो ये देखिए कि कितना जो है कि इसके साथ हमारी सीमा लगती है। सबसे पहले इस चीज़ को देखिए तो इसके साथ हमारी सीमा लगती है चार हज़ार छियानवे किलोमीटर किलोमीटर। और कौन-कौन से राज्य हैं जिनके साथ जो है कि बांग्लादेश की सीमा लगती है, तो ये देखिए आपका पश्चिम बंगाल है, इसके साथ जो है कि सीमा लगती है, असम है, इसके साथ सीमा लगती है, मेघालय है, इसके साथ सीमा लगती है, और ये आपका त्रिपुरा है और मिजोरम। पाँच राज्य हैं जिसके साथ बांग्लादेश की सीमा लगती है। यह आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बांग्लादेश के साथ लगने वाले राज्यों की सीमा कौन-कौन सी है, तो वो मैं आपको बता दे रहा हूं कि बांग्लादेश के साथ हमारी कौन-कौन सी सीमा लगती है। तो पश्चिम बंगाल है, पश्चिम बंगाल, पांच राज्य इसके साथ लगते हैं, पश्चिम बंगाल, दूसरा असम, असम, तीसरा आपका मेघालय, चौथा त्रिपुरा और पांचवा मिजोरम। मिजोरम। लिखते हुए चलिएगा, या बुक वगैरह आपने ख़रीदा होगा तो वहाँ से मिल जाएगा, लेकिन आप जो है कि कलम अपनी चलाते रहिएगा, क्योंकि जब आप अपनी पेन चलाते हो तो बहुत सी चीज़ें आपके दिमाग में वैसे ही बैठती जाती हैं। बहुत से लोग क्या करते हैं भाई, पढ़ते हुए चले जाते हैं, उनको याद नहीं रहता है, तो उनके लिए सबसे अच्छा सोल्यूशन है कि वो जितना लिखेंगे उतना जो है कि उनको चीज़ें तैयार होती जाएंगी। तो बांग्लादेश के साथ हमारी कित, कितनी सीमा लगती है? बांग्लादेश के साथ हमारी कुल चार हज़ार छियानवे किलोमीटर सीमा लगती है। पांच राज्य जो है बांग्लादेश को टच करते हैं, कौन-कौन से हैं? पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। पहला तो है कि सबसे ज़्यादा सीमा किसके साथ लग रही है? बांग्लादेश के साथ में, ठीक है। दूसरा किसके साथ लग रही है? चीन के साथ में। चीन आप जानते ही होंगे, हमेशा इससे किसी ना किसी बात को लेकर विवाद होता ही रहता है। तो चीन के साथ हमारी कुल कितनी सीमा लगती है? चीन के साथ हमारी तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर की सीमा है, तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर। कुल सीमा कितनी लगती है? तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर। और कौन-कौन से राज्य जो है कि चीन को जो है टच करते हैं, तो सबसे पहले बात ये देख लीजिए, चीन यहाँ से शुरू होता है आपका, ये बीच में नेपाल आ गया, यहाँ से होते हुए अरुणाचल प्रदेश तक सीमा लगती है। तो ये देखिए, सबसे पहली बात तो लद्दाख वर्तमान समय में चूँकि जो है कि जम्मू और कश्मीर को दो भागों में बांट दिया गया है, ठीक है ना, दो केंद्र शासित प्रदेश बना दिए गए हैं, एक जम्मू कश्मीर और दूसरा लद्दाख। पहले ये राज्य हुआ करता था। तो ये देखिए लद्दाख की सीमा लग रही है, दूसरा जो है आप देख रहे हैं कौन सा है, उत्तराखंड है, फिर सिक्किम है और अरुणाचल प्रदेश। और वर्तमान समय में अगर आपसे पूछे, सॉरी ये हिमाचल प्रदेश भी है, ठीक है। वर्तमान समय में अगर आपसे पूछे कि कुल कितने राज्यों की सीमा लगती है, तो वर्तमान समय में उसके साथ चार राज्यों की सीमा लगती है। अगर केंद्र शासित प्रदेश को भी जोड़ दें तो लद्दाख एक केंद्र शासित प्रदेश है, यानी पांच जो है कि सीमा लगती है केंद्र शासित प्रदेश के साथ में। तो चार राज्य कौन कौन से हैं जिसके साथ सीमा लगती है? एक तो है आपका हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, दूसरा है उत्तराखंड, उत्तराखंड, सिक्किम, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश प्रदेश। और पांचवा इसमें अगर केंद्र शासित प्रदेश को भी पूछ दे तो लद्दाख है, लद्दाख, ठीक है। ये फिर से जो है कि राज्य बन जाएगा जम्मू कश्मीर और लद्दाख, ठीक है, क्योंकि इंटरनल कंडीशन कुछ हमारी ऐसी थी कि हमें जो है कि उसको दो भागों में बांटना पड़ा, क्योंकि जब केंद्र शासित प्रदेश बन जाएगा तो जाहिर सी बात है केंद्र का जो है डायरेक्ट उस पर जो है अधिकार हो जाएगा, यानी राज्यों के जो है कि अधिकारों को कम कर दिया जाता है। ये देखो दो भागों में बांटा हुआ है, एक है जम्मू कश्मीर, दूसरा है लद्दाख। और जैसे ही ये जो है लद्दाख को जो है कि राज्य बना दिया जाएगा, जम्मू कश्मीर राज्य में फिर से मिला दिया जाएगा केंद्र शासित प्रदेश हटा के, तो क्या हो जाएगा, पांच राज्यों के साथ चीन की सीमा लगेगी। तो इसको जो है इस तरह से आप लिख सकते हैं। फिर उसके बाद जो है कि हमारी सीमा लगती है नेपाल के साथ में। ये देखिए तीसरे नंबर पे कौन सा है, नेपाल, सॉरी पाकिस्तान है। तीसरे नंबर पे हम जो है कि भूल रहे हैं, पाकिस्तान है। ये देखिए पाकिस्तान, पाकिस्तान। अगर राज्यों की बात करें तो तीन राज्य इसके वर्तमान समय में टच करते हैं और केंद्र शासित मिला के देख लें तो यह पांच राज्य, पांच हो जाएंगे, ठीक है ना। तो इसके साथ कितनी सीमा लगती है, तो इसके साथ लगती है तैंतीस तेईस kilometre, three three two three kilometre, ठीक है। तो कौन कौन से राज्य हैं, तो ये देखिए गुजरात है, राजस्थान और पंजाब। गुजरात, राजस्थान और पंजाब, तीन राज्य हैं। और केंद्र शासित प्रदेशों को भी मिला दें तो दोनों केंद्र शासित प्रदेश जे एंड के और लद्दाख, लद्दाख, यानी कुल पाँच के साथ लगेगी इसी, इसकी सीमा। और उस तरह से अगर राज्यों की ही बात करें तो तीन राज्य हैं, इसको ध्यान रखिएगा। तो तीन जो है कि आपने देखा तीन देशों को, पहला बांग्लादेश, दूसरा जो है चाइना, तीसरा आपने देखा पाकिस्तान, और चौथा कौन सा है, चौथे नंबर पे है तो वो है नेपाल। नेपाल, नेपाल को देख लीजिए, ये जो नेपाल है इसके साथ सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर की सीमा है, सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर। लिखते हुए चलिएगा, रट लीजिएगा इन चीज़ों को, क्योंकि कभी-कभी ये छोटी-छोटी चीज़ें ही आपसे पूछता है। सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर है और कौन-कौन से जो है कि राज्य हैं जो इसके साथ सीमा बनाते हैं, तो यह देखिएगा आप। सबसे पहले तो ये देखिए, इधर से आप चलेंगे तो उत्तराखंड है, फिर उत्तर प्रदेश है, बिहार है, इधर आपका पश्चिम बंगाल और सिक्किम, पांच राज्य जो है नेपाल को टच कर रहे हैं। पांच राज्य कौन-कौन से हैं, तो उत्तराखंड है, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश, फिर उसके बाद आप देखिए बिहार है, बिहार, पश्चिम बंगाल है, पश्चिम बंगाल, और फिर उसके बाद सिक्किम, सिक्किम। पांच राज्यों के साथ जो है नेपाल की सीमा लगती है। लिख लीजिएगा, याद कर लीजिए इन चीज़ों को, मैप बना बना के जो है कि याद करिए। फिर उसके बाद आपका आ जाता है म्यांमार। ये देखिए म्यांमार है। म्यांमार के साथ अगर आप देखोगे तो म्यांमार के साथ सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर की सीमा लगती है म्यांमार। जब इंटरनेशनल रिलेशन आपको पढ़ाऊंगा तो बताऊंगा म्यांमार के बारे में, भारत जो है पाकिस्तान के रिलेशन के बारे में, भारत बांग्लादेश के रिलेशन के बारे में, भारत नेपाल के रिलेशन के बारे में, भारत चाइना के रिलेशन के बारे में, भारत, भारत श्रीलंका के रिलेशन के बारे में, सब चीज़ों को एक एक चीज़ों को खोल के बताया जाएगा जब इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ाया जाएगा। उसका धार्मिक, आर्थिक, राजनीतिक, सिक्योरिटी के इशू, मतलब कि राज, हर तरह के जो है कि मुद्दों को देखा जाएगा, किस तरह से हमारा रिलेशन है और करेंट के साथ उसको जोड़ के देखा जाएगा। तो म्यांमार के साथ हमारी सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर की सीमा लगती है, पाँचवें नंबर पे है ये, जिसके साथ हमारी ये सीमा लगती है। कौन-कौन से हैं तो ये देखिए, यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश की सीमा लगेगी। उसके बाद जो है कि आप देखेंगे नागालैंड की, फिर मणिपुर की और मिजोरम की, चार राज्यों की सीमा लगती है इसके साथ में। कौन-कौन सा है? अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। मिजोरम। ये चार राज्य हैं जिसके साथ में जो है कि सीमा लगती है किसकी? म्यांमार की। म्यांमार को भी अगर आप देखोगे तो हमेशा चर्चा में रहता है। इस समय रोहिंग्या मुसलमानों को और वहाँ पे जो तख्ता पलट हुआ है उसको लेकर जो है कि चर्चा में है, क्योंकि सेना ने वहाँ पे कब्जा कर लिया है और सेना के विरुद्ध जो है कि वहाँ के जो जो असंतुष्ट लोग हैं वहाँ पे जो है कि विरोध प्रदर्शन अपना कर रहे हैं। और बौद्ध धर्म से भी जो है बहुत सी चीज़ें वहाँ पे है, तो इन सारी चीज़ों को जो है पैगोडा वगैरह आप जो है जब पढ़ोगे तो बताया जाएगा वहाँ पे। चलिए फिर उसके बाद अगर आप देखोगे तो भूटान के साथ हमारी सीमा लगती है। ये देखिए भूटान है, काफ़ी हमारा सहयोगी है भूटान। तो भूटान के साथ किन किन राज्यों की सीमा लगती है? तो भूटान के साथ अगर आप देखोगे तो आपकी जो है कि चार राज्यों की यहाँ पे सीमा लगती है। वो कौन कौन से हैं? तो भूटान के साथ एक तो देखो सिक्किम की सीमा लगती है, दूसरा पश्चिम बंगाल की है, तीसरा असम की और चौथा अरुणाचल प्रदेश की। भूटान को हम लोग देख लेते हैं। भूटान, भूटान इसके साथ हमारी 699 किलोमीटर की सीमा है। 699 किलोमीटर की सीमा। कौन कौन से राज्य लगते हैं? तो चार राज्य इसके साथ लगते हैं। कौन सा है? एक तो सिक्किम, सिक्किम, दूसरा दूसरा पश्चिम बंगाल, दूसरा पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल, असम और अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश। यह चार राज्य हैं जो भूटान के साथ हमारी सीमाएँ बनाते हैं। इसको देख लीजिएगा, इजी है, ठीक है ना, कहीं पे भी किताबों में आपको मिल जाएगा। किताबें पढ़ने का शौक जो है आप लोग पालिए, बहुत अच्छा होगा आप लोगों के साथ में। फिर आ जाते हैं हम लोग, देखते हैं अफगानिस्तान। भूटान के बाद जो है अफगानिस्तान है। अफगानिस्तान, इसके साथ हमारी 106 किलोमीटर की सीमा लगती है। जो पीओके पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है वो वाला लगता है, ये वाला हिस्सा। वर्तमान समय में आप देखेंगे तो केवल और केवल लद्दाख का जो है कि क्षेत्र इससे साथ टच कर रहा है। पहले जो है कि लद्दाख जम्मू कश्मीर का जो है कि राज्य का हिस्सा हुआ करता था, अब केंद्र शासित प्रदेश है, तो केवल एक केंद्र शासित प्रदेश से जो है इसका लगता है वो है लद्दाख।
लद्दाख। जब राज्य बन जाएगा तो जम्मू कश्मीर हो जाएगा, पीओके, ठीक है। तो इस प्रकार सात राज्य जो है जो स्थलीय सीमा बनाते हैं, सात देश जो है स्थलीय सीमा जो है कि बनाते हैं। कौन कौन से हैं? आपका पाकिस्तान हो गया, सॉरी एक उस तरह से क्रम से देख लेते हैं। सबसे ज़्यादा जो है कि बांग्लादेश, दूसरे नंबर पे चीन, तीसरे नंबर पे पाकिस्तान, चौथे नंबर पे नेपाल, पाँचवें नंबर पे म्यांमार, छठे नंबर पे भूटान और सातवें नंबर पे अफगानिस्तान। ये सात जो है कि देश हैं जिसके साथ भारत की सीमा लगती है। अब देखो स्थलीय सीमा, अब देखो जलीय सीमा की भी बात करें तो जलीय सीमा से लगने वाले भी कुल कितने देश हैं? सात। सात यानी सात प्लस सात, सात स्थलीय जो है कि देश जो सीमा से हमारे टच करते हैं, और सात जो है कि जलीय सीमा भी जो है कि लगती है, सात प्लस सात। और ये जो आप देख रहे हैं सात देश कौन कौन से हैं तो उसको मैं बता देता हूँ। ये देखिए पाकिस्तान जो हमसे टच कर रहा है अरब सागर में, दूसरा मालदीव है ये हमें टच कर रहा है, तीसरा श्रीलंका है ये हमें टच कर रहा है, चौथा ये जो है बांग्लादेश है ये भी हमें टच कर रहा है, म्यांमार है ये हमें टच कर रहा है, और इधर आप देखोगे इंडोनेशिया, जावा, सुमात्रा और जो है मलक्का वाला जो है कि क्षेत्र है ये हमें जो है टच कर रहा है, थाईलैंड और इंडोनेशिया, ठीक है ना। यहाँ पे थाईलैंड है और यहाँ पे इंडोनेशिया है, ये सात देश हमसे टच कर रहे हैं। तो सात जलीय देश, जलीय सीमा से लगे हुए देश कितने हैं? सात। पहला कौन सा है? पाकिस्तान। दूसरा मालदीव, मालदीव। तीसरा श्रीलंका, सिलोन भी जिसको कहते हैं, श्रीलंका। फिर उसके बाद बांग्लादेश, बांग्लादेश। फिर उसके बाद म्यांमार, म्यांमार। फिर उसके बाद थाईलैंड, थाईलैंड और फिर उसके बाद आपका इंडोनेशिया, नेशिया। इतने देश हमसे जो है कि अपनी सीमा बनाते हैं, जलीय सीमा, ठीक है। ये चीज़ें जो है आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा, बहुत काम की चीज़ें हैं, आप लोगों को बहुत ही समझ में आएगा। अब देखो आपसे पूछ सकता है कि किस देश के साथ किस राज्य की सीमा जो है सबसे ज़्यादा लगती है, तो आप जान रहे हैं कि बांग्लादेश है, बांग्लादेश, इसके साथ सबसे ज़्यादा जो है कि सीमा बनाने वाला कौन सा राज्य है, तो वह है पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल।
दूसरे नंबर पे आप देखेंगे तो चाइना है, दूसरे नंबर पे आप देखेंगे चीन है। तो चीन के साथ जो है सबसे ज़्यादा सीमा हमारा कौन सा जो है राज्य बना रहा है, तो वर्तमान समय में आप देखेंगे तो लद्दाख बना रहा है। कौन सा? लद्दाख, लद्दाख। फिर उसके बाद आप देखेंगे पाकिस्तान है आपका, तो पाकिस्तान के साथ सबसे लंबी सीमा किसकी है हमारे, कौन से राज्य की? राजस्थान की, राजस्थान की। फिर उसके बाद आप देखेंगे नेपाल है, नेपाल, तो नेपाल के साथ सबसे लंबी सीमा कौन बना रहा है? तो नेपाल के साथ सबसे लंबी सीमा हमारा बिहार बनाता है। कौन बना रहा है? बिहार, बिहार। उसके बाद आप देखेंगे कि भूटान है आपका, उसके बाद आपका भूटान है, भूटान के साथ जो है कि असम सबसे ज़्यादा सीमा बना रहा है। कौन? असम। फिर उसके बाद आप देखेंगे कि म्यांमार है, म्यांमार के साथ कौन सीमा बना रहा है? तो मिजोरम, म्यांमार के साथ मिजोरम, मिजोरम। और फिर उसके बाद देखेंगे अ-, अफगानिस्तान है, तो अफगानिस्तान के साथ मैंने आपको बताया ही कि अफगानिस्तान के साथ आपका लद्दाख जो है सीमा बना रहा है, लद्दाख। ठीक है, तो इसको आप जो है नोट डाउन भी कर लीजिएगा, ताकि आप देखो जितना आप जो है कि चीज़ों को लिखते लिखते रहिएगा, ठीक है ना, जितना आप लिखते चलेंगे, जितनी चीज़ों को आप जो है कि समेट के चलेंगे, उतना ही बेस आपका मजबूत होगा, उतनी ही एडवांस चीज़ें आपको जो है कि तैयार करने में मदद मिलेगी और उतना ही सिलेक्शन के आप करीब पहुंचते जाओगे और उतनी ही चीज़ों को अच्छे से समझ पाओगे आप। यानी कलम चलाते रहिए। मैं एक गाइडेंस प्रोग्राम चलाता हूँ, जो बच्चे घर पे जो है रह के अपनी तैयारी करना चाहते हैं IAS की, पीसीएस की, ठीक है, तो वो किस प्रकार से वहाँ पे तैयारी करें, मैं उसके बारे में जो है बच्चों को बताता रहता हूँ कि इस चीज़ को आप ऐसे कर सकते हो। अगर आपके पास नहीं है लाखों रुपए जो है खर्च करने के लिए इस तैयारी के लिए, और आप चाहते हो इस चीज़ की तैयारी करो, तो उसके लिए आप घर बैठे तैयारी कर सकते हो, अगर सही आपको जो है कि मार्गदर्शन मिल जाए तो। और मैं यही काम करता हूँ, चाहे यूट्यूब के माध्यम से, चाहे पर्सनल जो है कि संपर्क के माध्यम से बच्चों को मैं तैयार करता रहता हूं कि आप वहां पे रह के इस तरह से आप तैयारी करिए। कम से कम जो है पीसीएस में तो आपका सिलेक्शन मैं करवा ही दूंगा। पीसीएस में घर बैठे सिलेक्शन आपका हो जाएगा, उसके लिए किसी शहर आने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, ये आपका हो जाएगा। IAS के लिए थोड़ा सा जो है कि अलग माहौल चाहिए, अलग चीज़ें जो है चाहिए, मटेरियल आपको घर पे नहीं मिल पाएगा, तो उसके लिए थोड़ा सा हो जाएगी प्रॉब्लम। और अच्छे शहर में हो तो IAS की भी तैयारी आप जो है घर बैठे कर सकते हो। मिलता हूँ आप लोगों से मैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, एक नई जो है कि जानकारी के साथ। धन्यवाद।